Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम Geography की क्लास जो है वो शुरू करने वाले हैं। Geography की इंट्रोडक्शन क्लास ये क्लास वन रहने वाली है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्लास है फ्रेंड्स। इससे आपका जो है Geography के बेस से हम शुरू करेंगे हर एक पॉइंट, जिससे आप Geography अच्छी तरह से समझ पाएंगे। और फ्रेंड्स, मैं आपको अश्योर करती हूँ, अगर आप एक बार ये वीडियो देख लेंगे तो आपको दोबारा इसे पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतने अच्छे से आपको समझ आ जाएगा कि आप एग्ज़ाम तक इसे याद रख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, Geography की पहली क्लास शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। इसके साथ ही फ्रेंड्स, मैंने हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पिछली वीडियोस देख सकते हैं अगर आपने अभी तक मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो Geography शब्द है वो किन शब्दों से मिलाकर बना है, Geography का मतलब होता क्या है, क्या अर्थ है Geography का। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें Geography की, तो जो Geography वर्ड है वो एक यूनानी भाषा का शब्द है Geography. तो ये जी, जिसमें जियो का मतलब है पृथ्वी और जिसमें ग्राफी का मतलब है वर्णन। यानी कि अगर Geography को हम कंबाइंड करें, अगर Geography को मिला दें, तो इसका मतलब क्या होता है, पृथ्वी का वर्णन। तो हम Geography में क्या पढ़ते हैं, पृथ्वी का वर्णन किस किस प्रकार से किया गया है। तो हम ये बात करेंगे इसमें कि Geography को जो है हमने किन किन पार्ट्स में डिवाइड किया है, Geography में हम किन किन चीज़ों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में हम इंट्रोडक्शन क्लास में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, Geography का मीनिंग मैं आपको बता दूं। Geography जो वर्ड है ये एक यूनानी जो वर्ड है उससे लिया गया है। यूनानी भाषा का एक शब्द है Geography, जिसमें जियो का मतलब है पृथ्वी यानी कि अर्थ, और ज्योग्राफी का मतलब है यानी कि वर्णन, यानी कि डिस्क्रिप्शन, यानी कि डिस्क्रिप्शन ऑफ अर्थ। Geography का मतलब है पृथ्वी का वर्णन। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि Geography में हम कितनी चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं, तो अगर बात की जाए Geography की तो मेनली इसमें पांच चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे। और वो पांच चीज़ें क्या-क्या हैं, आइए इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम बात करेंगे एस्ट्रोनॉमी यानी कि खगोल विज्ञान। तो फ्रेंड्स, खगोल विज्ञान के बारे में हम बात करेंगे। तो खगोल विज्ञान क्या है, जिसमें हम बात करते हैं फ्रेंड्स ब्रह्मांड के अध्ययन के बारे में, जिसमें हम अंतरिक्ष का अध्ययन करेंगे, वो है आपकी एस्ट्रोनॉमी। सेकंड हम बात करेंगे जियोलॉजी यानी कि भूगर्भ शास्त्र की। थर्ड हम बात करेंगे टोपोग्राफी की यानी कि स्थलाकृतियों के बारे में। फोर्थ नंबर पर हम वर्ल्ड Geography की बात करेंगे। फिफ्थ नंबर पर हम इंडियन Geography की बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वर्ल्ड और इंडियन Geography जो है मिलाकर क्या बनती है? Geography बनती है। लेकिन Geography पढ़ने से पहले हमें क्या पता करना होगा कि जो हमारा एस्ट्रोनॉमी है, ठीक है, अंतरिक्ष है, तो उसका जो अध्ययन है, उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, क्या-क्या चीज़ें इन अंतरिक्ष में जो है हम जान सकते हैं, किन-किन चीज़ों के बारे में। ब्रह्मांड का अध्ययन क्या है? एस्ट्रोनॉमी है। तो ब्रह्मांड का अध्ययन हम सबसे पहले करेंगे, उसके बाद भूगर्भ शास्त्र के बारे में हम पढ़ेंगे, फिर हम स्थलाकृतियों के बारे में पढ़ेंगे, टोपोग्राफी के बारे में पढ़ेंगे, फिर वर्ल्ड Geography और इंडियन Geography. फ्रेंड्स, मैंने इंडियन Geography की भी कुछ वीडियोस अपलोड की हुई हैं, तो अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इंडियन Geography का जो लिंक है वो मैंने मेंशन किया है। तो फ्रेंड्स, अभी हमने सिर्फ दो चीज़ों पर डिस्कस किया। पहली क्या था? Geography. तो Geography क्या है? एक यूनानी भाषा का शब्द है जिसमें जियो का मतलब है पृथ्वी और ग्राफी का मतलब है वर्णन। फिर हमने सेकंड पॉइंट क्या डिस्कस किया कि जो भूगोल है वो कितनी चीज़ों के बारे में, भूगोल में हम कितनी चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं, तो पांच चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। How many things do we study in geography? We study five things, that is astronomy, geology, topography, world geography and Indian geography. World plus Indian geography जो है Geography के बारे में बताएगा। तो फ्रेंड्स, हम इसमें सबसे पहले हम एस्ट्रोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे। तो मैं एस्ट्रोनॉमी की अगर हम बात करें, मैंने आपको बताया था कि एस्ट्रोनॉमी का मतलब क्या है, ब्रह्मांड का अध्ययन, यानी कि अंतरिक्ष का जो अध्ययन है उसे हम क्या कहते हैं, एस्ट्रोनॉमी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर हम आकाश की तरफ देखेंगे, ठीक है, तो आकाश में बहुत सी चीज़ें दिखाई देती हैं, तो वही क्या है, ब्रह्मांड है, उसी के अध्ययन को हम एस्ट्रोनॉमी कहते हैं। तो friends, the study of universe is called astronomy. फिर बात की हमने जियोलॉजी की, तो जियोलॉजी में हम क्या पढ़ने वाले हैं, भूगर्भ, जिसमें है चट्टानों और उनके निर्माण प्रकार के अध्ययन के बारे में हम पढ़ेंगे। The study of rocks and the way they are formed. तो ये सब, इन सब चीज़ों का अध्ययन क्या कहलाता है, जियोलॉजी कहलाता है। फिर हम बात करेंगे फ्रेंड्स टोपोग्राफी। तो फ्रेंड्स टोपोग्राफी में हम स्थलाकृति, ग्रह विज्ञान की ही एक शाखा है जिसमें पृथ्वी या किसी अन्य ग्रह या उपग्रह या क्षुद्र ग्रह की सतह के आकार, वह आकृतियों का अध्ययन किया जाता है। तो याद रखिएगा, the study of the forms and features of the land surface, तो ये क्या है? टोपोग्राफी है। इसके साथ ही हमने दो और चीज़ें डिस्कस की थी, वर्ल्ड Geography यानी कि विश्व भूगोल और इंडियन भूगोल। तो इन पांच चीज़ों के बारे में हम Geography में पढ़ेंगे, लेकिन आज हम शुरू करेंगे एस्ट्रोनॉमी। तो हम सिर्फ आज इंट्रोडक्शन से शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको क्या बताया था, एस्ट्रोनॉमी क्या है? अंतरिक्ष का अध्ययन है, जिसे रशियन भाषा में कॉस्मोलॉजी कहा जाता है। तो अगर एस्ट्रोनॉमी बोलें या फिर कॉस्मोलॉजी कहें, बात एक ही है, दोनों ही क्या कहलाते हैं? अंतरिक्ष के अध्ययन को हम एस्ट्रोनॉमी कहते हैं और रशियन भाषा में इसमें इसे कॉस्मोलॉजी कहा जाता है। तो याद रखना, एस्ट्रोनॉमी या फिर कॉस्मोलॉजी एक ही चीज़ है, दोनों का ही मतलब क्या है? अंतरिक्ष का अध्ययन या फिर ब्रह्मांड का अध्ययन। तो फ्रेंड्स, ब्रह्मांड क्या है? जो चीज़ें दिखाई पड़ने वाली हैं, ठीक है। जैसे जब हम आकाश की तरफ देखते हैं तो हमें बहुत सी चीज़ें दिखाई देती हैं, ठीक है, जैसे कि हमें तारे दिखाई देते हैं। तो ब्रह्मांड में बहुत सी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे जब हम एस्ट्रोनॉमी पढ़ रहे हैं, अंतरिक्ष के बारे में या फिर ब्रह्मांड का अध्ययन कर रहे हैं, तो ब्रह्मांड में जब हम आसमान की तरफ देखते हैं तो हमें क्या दिखाई देते हैं? सैकड़ों अरबों तारे हमें दिखाई देते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम तारे का फॉर्मेशन, किस प्रकार से जो है तारा बनता है, किस प्रकार से तारे का अंत होता है, तारे का पूरा लाइफ साइकिल किस प्रकार से रहता है, उसके बारे में हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ध्यान से, अगर आपका ध्यान कहीं और है तो प्लीज़ कंसंट्रेट कीजिए जो मैं आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये आपका बेस बनाएगी और आपका, मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देती हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपको एस्ट्रोनॉमी एटलीस्ट तारों का किस प्रकार से जो है उनका उद्गम होता है, किस प्रकार से उनका अंत होता है, ये सभी चीज़ें आपको दिमाग में बैठ जाएगी और एग्ज़ाम तक आपको याद रहने वाली है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और सुनिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तारों की, तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो तारा है वो क्या होता है, तो फ्रेंड्स वो एक गैसों का गोला होता है, गैसों का एक बादल होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि सबसे पहले अगर हम तारों का अध्ययन करेंगे तो तारा होता है क्या होता है? तारा जिसके पास अपनी ऊष्मा तथा अपना प्रकाश होता है। तो फ्रेंड्स, तारा क्या होता है? जिसके पास अपनी ऊष्मा या अपना प्रकाश होता है, ठीक है, तो वो होता है तारा। याद रखना है तारा क्या है, जिसके पास अपनी ऊष्मा होती है और जिसके पास अपना प्रकाश होता है। तो वहीं अगर हम बात करें कि जो पृथ्वी है, क्या उसके पास अपनी ऊष्मा या अपना प्रकाश है? नहीं, पृथ्वी के पास ना ही अपनी ऊष्मा है ना ही अपना प्रकाश है, तो वो एक तारा नहीं है। वहीं हम फ्रेंड्स अगर चंद्रमा की भी बात करें तो क्या चंद्रमा के पास अपनी ऊष्मा और अपना प्रकाश है? तो नहीं, ना ही पृथ्वी के पास ना ही चंद्रमा के पास, ठीक है, ना ही मून के पास। दोनों के पास ही ना तो अपनी ऊष्मा है ना ही अपना प्रकाश है, तो वो तारों की लिस्ट में नहीं आएगा, वह तारा नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं सूर्य की, तो जो सन है उसके पास अपनी ऊष्मा भी है और अपना प्रकाश भी है। तो सूर्य क्या है? सूर्य एक तारा है। तो याद रखना है सूर्य क्या है, एक तारा है। क्यों है? क्योंकि उसके पास अपनी ऊष्मा भी है और अपना प्रकाश भी है। क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि तारा क्या होता है, जिसके पास अपनी ऊष्मा होती है और अपना प्रकाश होता है। तो फ्रेंड्स क्या है कि करोड़ों अरबों तारों में से जो हमारे सबसे करीबी तारा है वो कौन सा है? सूर्य है। तो सबसे करीबी जो होता है उसको हम एक नाम दे देते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमने सूर्य को भी तारा नहीं कहा, उसे हमने नाम दे दिया सूर्य। तो याद रखना है कि सबसे करीबी तारा कौन सा है, तो सूर्य है सबसे करीबी तारा। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि जो तारा है वो बनने से पहले वह गैसों का एक बादल होता है, ठीक है। जो तारा है फ्रेंड्स वो क्या होता है, विरल गैस। विरल गैस यानी कि रेयर गैस। याद रखना है सबसे पहले क्या होती है, रेयर गैस होती है, ठीक है। विरल गैस यानी कि रेयर गैस, ठीक है। विरल गैस का मतलब है रेयर गैस, ठीक है। तो क्या होता है, जो ये रेयर गैस होती है जब उसका एक बादल बन जाता है, ठीक है, वो इकट्ठी हो जाती है एक जगह पर, ठीक है। ये जो गैस है वो एक जगह पर इकट्ठी हो गई, ठीक है। तो जो गैसों का एक बादल बन जाता है उसे क्या कहते हैं, उसे निहारिका कहा जाता है, ठीक है। इंग्लिश में इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं नेबुला। याद रखना है निहारिका को क्या कहते हैं, नेब्यूला, ठीक है। तो निहारिका क्या है, निहारिका है गैसों का एक बादल, ठीक है। तो गैसों के एक बादल को क्या कहते हैं, निहारिका कहते हैं। निहारिका से पहले क्या होती है, रेयर गैस होती है, ठीक है। रेयर गैस जब इकट्ठी होती है उसका एक बादल सा बन जाता है तो उसे हम निहारिका कहते हैं, ठीक है। फिर क्या होता है, गैसों के अंदर जब ग्रेविटेशनल फोर्स यानी कि क्या होता है, गुरुत्व आकर्षण आ जाता है तो वह बहुत करीब आने के कारण क्या है, जलने लगता है, ठीक है। जलने के कारण क्या होता है, जिससे नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है।
ठीक है। तो जब नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है तो क्या बनता है, जलता हुआ, ठीक है। अब क्या थी, ये तो थे गैसों के बादल, ठीक है। गैसों के बादल को हमने क्या कहा, निहारिका कहा, ठीक है, यानी कि नेब्यूला, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, निहारिका में भी जब ये बादल बहुत करीब आ जाते हैं due to gravitational force, due to गुरुत्व आकर्षण, तो क्या होता है कि बहुत करीब आने के कारण ये जलने लगते हैं। और फ्रेंड्स जो जलता हुआ है ना, जलता हुआ ही क्या कहलाता है, तारा कहलाता है, याद रखना है। और जलने लगता है जिससे क्या होता है, नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है। तो तारे का फॉर्मेशन कैसे होता है, तो जलता हुआ जो तारा है उसका फॉर्मेशन होता है, तारों के अंदर क्या होता है, नाभिकीय संलयन होता है। तो याद रखना है जलता हुआ क्या कहलाता है, तारा कहलाता है, ठीक है। उससे पहले क्या था, गैसों का एक बादल था, ठीक है, जिसे हमने निहारिका कहा। लेकिन क्या हुआ, वो बादल जो है ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण बहुत ही पास पास आ गए, ठीक है। जब वो बहुत ही पास पास आ गए तो क्या हुआ, गुरुत्वाकर्षण के कारण वह जलने लगे, जिससे क्या नाभिकीय संलयन शुरू हो गया। तो तारों के अंदर जो नाभिकीय संलयन होता है उसमें क्या होता है फ्रेंड्स, जो हाइड्रोजन का संलयन होता है वो हीलियम में हो जाता है, ठीक है। याद रखना है जो संलयन होता है वो कैसे होता है, हाइड्रोजन का हीलियम में संलयन होता है। तो जो निहारिका है वो कैसी गैस होती है, हाइड्रोजन गैस होती है, याद रखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स संलयन होने के बाद क्या होता है, याद रखना है कि जो तारा बनता है वो संलयन के कारण बनता है, ठीक है। और संलयन किसका किसमें होता है, तो हाइड्रोजन का हीलियम में संलयन होता है। और फ्रेंड्स तारा कब बनता है, जिसका टेम्परेचर क्या होता है, सिक्स थाउजेंड, छः हज़ार डिग्री सेल्सियस या फिर उससे ज़्यादा जो टेम्परेचर होता है वो तारा बनता है, ठीक है। टेम्परेचर कितना होता है तारे का, तो याद रखना 6000 डिग्री सेल्सियस या फिर उससे ज़्यादा। तो फ्रेंड्स जिसका टेम्परेचर 6000 डिग्री से ज़्यादा होगा वो क्या हो जाता है, वो प्लाज्मा अवस्था में हो जाता है। तो तारा भी किस अवस्था में होता है, प्लाज्मा अवस्था में होता है। तो तारे की मैंने आपको चार जो है करेक्टरिस्टिक्स बताए। पहला क्या था, संलयन के कारण होता है ये। दूसरा है कि संलयन किसका होता है, हाइड्रोजन गैस का हीलियम में संलयन होता है। तीसरा क्या बताया कि जो तारा तब बनता है जब इसका टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस या फिर उससे ज़्यादा हो जाता है। और फ्रेंड जब किसी चीज़ का टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस या उससे ज़्यादा हो जाए तो वो किस फॉर्म में आ जाता है, प्लाज्मा फॉर्म में आ जाता है। तो तारा भी किस फॉर्म में होता है, प्लाज्मा फॉर्म में होता है। तो ये तीन चार करेक्टरिस्टिक्स बताए मैंने आपको तारों के बारे में, याद रखना है। और चौथा प्लस पांचवा क्या था, पांचवा था कि इसके पास जो है अपनी ऊष्मा और अपना प्रकाश होता है। तो ऊष्मा और प्रकाश होता है तारे का। तो तारे से रिलेटेड पांच चीज़ें याद रखनी है आपने। संलयन के कारण होता है, प्लाज्मा अवस्था में होता है, हाइड्रोजन का हीलियम में होता है, 6000 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर होता है, और तारा क्या होता है जिसके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश हो। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है तारों के बारे में। तो फ्रेंड्स तारा जो मैंने आपको बताया कि प्लाज्मा अवस्था में होता है। फिर हम बात करते हैं कि जो तारों का रंग है वो किस पर डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स तारों का जो रंग है वो उसके टेम्परेचर, उसके सरफेस के टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो तारों का जो रंग है वो मेनली कितने रंग के होते हैं तारे? तीन रंग के होते हैं। याद रखना है तारे कितने रंग के होते हैं, तो तीन रंग के होते हैं। कौन कौन से रंग के होते हैं? रेड, रेड कलर का कौन सा होगा फ्रेंड? जिसका जो टेम्परेचर होगा 6000 डिग्री सेल्सियस होगा, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर है इसको क्या है, नॉर्मल माना जाता है। तो जिस तारे का टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस होगा वो होगा लाल रंग का तारा, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे जिसका टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होगा, ठीक है, तो वो तारा कौन से रंग का होगा? वो तारा होगा वाइट कलर का, ठीक है, वाइट सफ़ेद रंग का तारा होगा जिसका टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होगा। और फ्रेंड्स नीले रंग का थर्ड कलर कौन सा है? नीला रंग, ठीक है। तो नीले रंग का तारा कौन सा होता है जिसका टेम्परेचर बहुत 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 ज़्यादा होता है, 6000 डिग्री सेल्सियस से भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर जिसका होता है वो बनता है आपका नीले रंग का तारा। तो याद रखना है कि जो तारे हैं वो कितने रंग के होते हैं? तीन रंग के होते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया वो तीन रंग कौन कौन से थे। पहला था फ्रेंड्स रेड, दूसरा था वाइट यानी कि सफ़ेद, और तीसरा था ब्लू यानी नीला, ठीक है। तो नी रेड कलर क्या होता है जब नॉर्मल टेम्परेचर पे होता है। सफ़ेद रंग कब बनता है? जब 6000 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है। और नीला क्या होता है? जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, 6000 डिग्री सेल्सियस से भी काफ़ी गुना ज़्यादा टेम्परेचर जब हो जाता है तो तारा कौन से रंग का बन जाता है? नीले रंग का बन जाता है। तो फ्रेंड्स तारे के अंदर जो ईंधन है, ईंधन के रूप में क्या होता है? तो तारों के अंदर मैंने आपको बताया था ईंधन के रूप में हाइड्रोजन होता है और उसका संलयन किस में हो जाता है? उसका संलयन होता है हीलियम में, ठीक है। तो फ्रेंड्स जब तारा जो है उसका ईंधन कम होने लगता है, ठीक है, तो वो क्या होता है, बड़ा आकार ले लेता है।
ठीक है, तारे का ईंधन जब कम होने लगता है, देखो सबसे पहले तारों के अंदर ईंधन के रूप में क्या होता है, हाइड्रोजन होता है, ठीक है, और उसका संलयन होता है, उसका फ्यूजन होता है किसमें, हीलियम में, ठीक है। लेकिन जब तारे का ईंधन कम हुआ तो वो बड़ा आकार ले लेता है, ठीक है, बड़ा बन जाता है, ठीक है। तो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं लाल दानव यानी कि रेड जाइंट, ठीक है। याद रखना है, जब तारों के इन जब तारों के अंदर का ईंधन कम होने लगा तो उसका आकार क्या है, बड़ा हो जाता है, और जब उसका आकार बड़ा हो जाता है तो वो क्या कहलाता है, उसे लाल दानव यानी कि रेड जाइंट कहते हैं। तो याद रखना है, तारे का आकार जब बड़ा हो जाए तो हम उसे क्या कहेंगे, वह लाल दानव बन जाएगा, याद रखना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जब ईंधन खत्म होता है, कहाँ का ईंधन खत्म होता है, तो फ्रेंड्स अंदर का ईंधन सबसे पहले ख़त्म होता है। याद रखना, ईंधन कहाँ का ख़त्म होगा सबसे पहले, जो अंदर का ईंधन है वो सबसे पहले ख़त्म होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जब ईंधन ख़त्म होता है तो यदि जो तारा है छोटा है, ठीक है, यदि तारा छोटा है और वह चमकना कम कर दे, ठीक है, यदि तारा छोटा है, उसका साइज छोटा है और वो चमकना कम कर देता है, तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है श्वेत वामन। याद रखना है, यदि तारा छोटा है और वो चमकना कम कर देता है तो फ्रेंड्स वह कहलाता है श्वेत वामन, ठीक है, यानी कि वो अपनी आखिरी सांसें उस समय ले रहा होता है, ठीक है। क्या हुआ, सबसे पहले तारा था, तारा का जो आकार है उसका ईंधन कम होने लगा, उसका आकार बढ़ गया, ठीक है, आकार बढ़ गया तो क्या हुआ, जो छोटा तारा था वो चमकना उसने कम कर दिया, तो वो क्या बन गया, श्वेत वामन, यानी कि श्वेत वामन को क्या कहते हैं, वाइट ड्वार्फ, ठीक है। वो अपनी अंतिम सांसें उस समय ले रहा होता है, इसलिए उसे जीवाश्म तारा भी कहते हैं। याद रखना है, श्वेत वामन, श्वेत वामन यानी कि वाइट ड्वार्फ, ठीक है, वाइट ड्वार्फ यानी कि जीवाश्म तारा भी इसे कहते हैं, जीवाश्म तारा, ठीक है, मतलब वो अपनी अंतिम सांसें उस समय ले रहा है, ठीक है। तो श्वेत वामन याद रखना है कि श्वेत वामन कौन सा तारा बनता है, जो छोटे साइज का होता है, ठीक है। तो याद रखना है अब यहाँ पर तो क्या है, श्वेत वामन कब बना वो? जब उसने चमकना थोड़ा कम कर दिया। अब श्वेत वामन बनने के बाद क्या है, काला वामन वो कब बनता है? जब उसने चमकना बिल्कुल बंद कर दिया, मतलब उसकी बिल्कुल मौत ही होगी। यहाँ पर तो क्या था, वो अपनी आखिरी सांसें ले रहा था तो हमने उसको जीवाश्म तारा कह दिया। लेकिन अब क्या हुआ, श्वेत वामन के बाद जो नेक्स्ट स्टेज आती है वो है काला वामन, यानी कि ब्लैक ड्वार्फ। ठीक है, याद रखना है ब्लैक ड्वार्फ यानी कि जब उसने चमकना बिल्कुल बंद कर दिया तो वो कहलाएगा काला वामन। याद रखना है, इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये तो हमने बात की जो हमारे छोटे तारे थे। ठीक है, तो छोटा तारा पहले क्या बना, लाल दानव बना। लाल दानव के बाद जो छोटे तारे थे वो पहले श्वेत वामन बने जब उसने चमकना कम कर दिया, और बाद में जाकर वो काला वामन बन गया जब उसकी मृत्यु हो गई, उसने चमकना बिल्कुल बंद कर दिया। तो फ्रेंड्स, जो कम चमकता है तारा, छोटा होता है तारा और चमकना कम कर देता है, उसे हम क्या कहते हैं, श्वेत वामन, याद रखना। लेकिन जो छोटा तारा चमकना बिल्कुल बंद कर देता है तो वो क्या कहलाता है, उसे काला वामन कहते हैं, याद रखना है, इम्पॉर्टेंट है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्या है, जो तारे बहुत छोटे होते हैं केवल वही श्वेत वामन बनते हैं। ये याद रखना, जो तारे बहुत छोटे होते हैं केवल वही श्वेत वामन यानी कि वाइट ड्वार्फ बनते हैं, जीवाश्म तारा बनते हैं। लेकिन फ्रेंड्स क्या होता है, ये तो हमने बात की छोटे तारों की, लेकिन जो तारे बहुत बड़े होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, अभिनव तारा कहते हैं। तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं, ये है अभिनव तारा। ठीक है, तो छोटे बने श्वेत वामन, बड़ा तारा क्या बना, अभिनव तारा। इसे फ्रेंड्स और क्या कहते हैं, अभिनव तारे को विस्फोटक तारा भी कहा जाता है। याद रखना है, अभिनव तारे को विस्फोटक तारा भी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और ये साइज में क्या होता है, बड़ा होता है। तो याद रखना है, छोटे तारे बने श्वेत वामन, बड़ा तारा क्या बना, अभिनव तारा या फिर विस्फोट तारा। और फ्रेंड्स जो अभिनव तारा है उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, उसे इंग्लिश में कहते हैं सुपरनोवा, याद रखना है। ठीक है, निहारिका को नेबुला, तारा को स्टार, लाल दानव को रेड जॉइंट, श्वेत वामन को वाइट ड्वार्फ, काला वामन को ब्लैक ड्वार्फ, वहीं अभिनव तारा को सुपरनोवा कहते हैं। तो फ्रेंड्स अभिनव तारा जो है उसे विस्फोटक तारा क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका विस्फोट जब होता है तो इससे भी जो है कई तारे बनते हैं। तो याद रखना है जो अभिनव तारा है जब वो विस्फोट करता है तो इससे भी जो है कई तारे बनते हैं, ठीक है। और कौन-कौन से तारे बनते हैं उसकी हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स अभिनव तारे का जब विस्फोट होता है तो तीन तारे बनते हैं। कौन-कौन से आप देख सकते हैं। सबसे पहले न्यूट्रॉन, उसके बाद पल्सर तारा या क्वेशर तारा। तो ये कैसे कैसे बनते हैं फ्रेंड्स? अभिनव तारा था जब उसका विस्फोट हुआ, ठीक है, तो जो बड़े साइज का टुकड़ा बना उसे क्या कहा गया? न्यूट्रॉन तारा, ठीक है। तो न्यूट्रॉन तारा कौन सा होता है? जिसका साइज बड़ा होगा उसे हम क्या कहेंगे? न्यूट्रॉन तारा। फिर सेकंड नंबर पे आया पल्सर। तो फ्रेंड्स जो बहुत ही चमकीला होगा, ठीक है, विस्फोट हुआ जिसका साइज बड़ा था उसे हमने कहा न्यूट्रॉन तारा, लेकिन जो बहुत चमकीला था उसे हमने क्या कहा? पल्सर कहा। फिर क्वेशर, क्वेशर किसे कहेंगे? जिसमें चुंबकीय क्षमता होगी। तो चुंबकीय क्षमता वाला तारा कौन सा होगा? क्वेशर कहलाएगा। याद रखना है अभिनव तारे का विस्फोट हुआ, तीन तरह के तारे बने, न्यूट्रॉन, पल्सर और क्वेशर, याद रखना है। फिर न्यूट्रॉन तारा हमने किसे कहा? जिसका साइज बहुत ही बड़ा था। पल्सर तारा जो चमकीला होगा उसे हम पल्सर कहेंगे। क्वेशर कहेंगे चुंबकीय क्षमता वाले तारे को हम क्वेशर कहेंगे। तो होपफुली ये तीनों चीज़ें आपको समझ आ गई होगी। फिर क्या होता है फ्रेंड्स, जो न्यूट्रॉन तारा है वो आगे जाकर किसी किसी कंडीशन में क्या है, सिकुड़ने लगता है। सिकुड़ता कब है? जब वो ठंडा हो जाएगा, ठीक है। तो ठंडा हो जाएगा, ठंडा होने के पर क्या होता है, वो सिकुड़ने लगता है। तो फ्रेंड्स जब वो सिकुड़ने लगता है तो इसका जो घनत्व है वो बढ़ने लग जाता है। याद रखना है जो न्यूट्रॉन तारा है वो क्या होता है, सिकुड़ने लगता है। ठंडा होने पर क्या है, ये सिकुड़ने लग जाता है। और सिकुड़ने के कारण क्या है, कई कई, देखो सभी न्यूट्रॉन की बात नहीं कर रही मैं, कुछ कुछ, ठीक है, कुछ कुछ जो न्यूट्रॉन्स हैं वो क्या होते हैं, ठंडा होने के बाद सिकुड़ने लग जाते हैं और इतना सिकुड़ जाते हैं कि जो उनका घनत्व है वो बढ़ने लगता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर यह सिकुड़ कर इतना घनत्व बना लेगा कि प्रकाश भी जो है इससे पार नहीं हो पाएगा, ठीक है, प्रकाश भी जाने नहीं देगा अपने पास से, तो क्या बन जाता है, ये ब्लैक होल बन जाता है। तो याद रखना है न्यूट्रॉन तारा जो है सिकुड़ने के कारण उसका घनत्व इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो प्रकाश को भी पार नहीं करने देता अपने आसपास, ठीक है। तो वह क्या बन जाता है, ब्लैक होल बन जाता है, याद रखना है।
ब्लैक होल कैसे बना? तो जो न्यूट्रॉन तारा था ठंडा होने पर वो सिकुड़ने लगा और इतना सिकुड़ गया कि उसका घनत्व इतना ज़्यादा हो गया कि प्रकाश भी जो है जाने नहीं दे रहा था वो, तो वो क्या बन गया, ब्लैक होल बन गया, क्योंकि उसका घनत्व इतना ज़्यादा हो गया। तो फ्रेंड्स ब्लैक होल जो होता है उसका जो एक चम्मच होती है, एक चम्मच मिट्टी का भार कितना होता है, दस हाथियों के बराबर होता है। इतना जो घनत्व होता है ब्लैक होल का होता है। तभी फ्रेंड्स दुनिया में जो सबसे ज़्यादा घनत्व है वो किसका है, ब्लैक होल का है। याद रखना है, दुनिया में सबसे ज़्यादा घनत्व किसका है, ब्लैक होल का है। और फ्रेंड्स ब्रह्मांड के लिए खतरा क्या है? तो फ्रेंड्स ब्रह्मांड के लिए जो ब्लैक होल है वो बहुत बड़ा खतरा है। याद रखना है, ब्रह्मांड के लिए खतरा क्या है, ब्लैक होल एक खतरा है ब्रह्मांड के लिए। फ्रेंड इसी प्रकार से क्या होता है, जब ब्लैक होल पृथ्वी से टकराएगा, ठीक है, क्या खतरा होता है, ब्लैक होल जो बन जाता है वो क्यों खतरा है ब्रह्मांड के लिए? क्या होगा कि ब्लैक होल का घनत्व इतना ज़्यादा होता है कि जब वो पृथ्वी से टकराएगा तो पृथ्वी को फाड़ कर क्या है अंदर चला जाएगा और पृथ्वी के अंदर जितना भी मैग्मा या लावा होगा सब बाहर आ जाएगा। इसलिए कहते हैं कि जो ब्लैक होल है वो बहुत ही खतरनाक है ब्रह्मांड के लिए, बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि उसका घनत्व इतना है कि उसका एक चम्मच भी दस हाथियों के बराबर होता है। तो फ्रेंड्स ये हमने पढ़ा किसके बारे में, तारों के बारे में, ठीक है। तो तारों का अंत किस प्रकार से होता है, दो ही कंडीशन होती है ना तारों के अंत की, ठीक है। कैसे होगा, या तो ब्लैक होल बन जाएगा वो, ठीक है, जो बड़ा तारा है उसका अंत कैसे होगा, ब्लैक होल बन जाएगा वो एंड में, और जो छोटा तारा है वो काला वामन। तो दो कंडीशन होती है तारों के अंत की, कैसे, काला वामन बनेगा या ब्लैक होल बनेगा। वहीं हम बात करें कि ब्लैक होल की खोज किसने की थी, तो चंद्रशेखर, एस चंद्रशेखर जो हैं उन्होंने ब्लैक होल की खोज की थी। तो याद रखना है ब्लैक होल जो है, ब्लैक होल की चुंबक जो चुंबकीय क्षमता भी अधिक होती है, याद रखना है। और फ्रेंड्स ये श्वेत वामन और काला वामन को भी अपनी ओर खींच लेता है, अतः जो तारों का अंत है वो ब्लैक होल के रूप में हो जाता है। तो ये है कुछ एक चीज़ें जो हमने तारों के बारे में पढ़ी। अब हम फ्रेंड्स ये कैसे डिसाइड करेंगे कि जो तारा है वो छोटा तारा है, तो वो किस तारे को हम छोटा तारा कहेंगे और किस तारे को हम बड़ा तारा कहेंगे। तो ये हम कैसे डिसाइड करेंगे कि जो कौन सा तारा है वो छोटा तारा होगा और कौन सा तारा जो है बड़ा तारा होगा। तो फ्रेंड्स जो चंद्रशेखर है, चंद्रशेखर सीमा के अनुसार क्या है, सूर्य के द्रव्यमान से 1.5 या फिर 1.44, ठीक है, सूर्य का द्रव्यमान इंटू, ठीक है, 1.44 जो है द्रव्यमान जो है उसे चंद्रशे-, चंद्रशेखर सीमा कहते हैं। तो फ्रेंड्स जिसका द्रव्यमान यानी कि सूर्य का द्रव्यमान इंटू 1.44 गुना, ठीक है, सूर्य का 1.44 गुना आप कर लीजिए, तो जो इससे छोटे होंगे वो कहलाएंगे श्वेत वामन। देखो फ्रेंड्स, सूर्य के द्रव्यमान के 1.44 गुना प्लस इसमें सूर्य का द्रव्यमान भी इंटू होगा, ठीक है, सूर्य का द्रव्यमान इंटू सूर्य के द्रव्यमान से 1.44 गुना जो छोटा होगा वो कहलाएगा श्वेत वामन। वहीं सूर्य के द्रव्यमान इंटू सूर्य के द्रव्यमान का 1.44 हिस्सा, ठीक है, जो तारे इससे बड़े होंगे उसे हम अभिनव तारे की कंडीशन में रखेंगे। तो डेढ़ गुना सूर्य का द्रव्यमान इंटू डेढ़ गुना सूर्य का, जो उससे छोटा हुआ वो श्वेत वामन, जो उससे बड़ा हुआ वो अभिनव तारा। तो फ्रेंड्स जो लाल दानव है उसका आकार बहुत ही बड़ा होता है, ये भी याद रखना है। और सूर्य जब लाल दानव का रूप लेगा तो वह अपने समीप के चार ग्रहों को जला देगा, ये भी आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स ये कुछ चीज़ें थी जो हमने आज डिस्कस की तारों की उत्पत्ति के बारे में। तो फ्रेंड्स होपफुली आपको जो है समझ आया होगा टॉपिक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you friends, thank you for watching my video and all the best for your next exam. Thank you दोस्तों।